गटाय क्या दिखाती हैं कल ही हरदोई में दुर्भागे पूर्ण घटना घटी थुई और हरदोई में घटना में भी विरेंद्र यादो इस समाजवादी पार्टी का पूर जिलाद्हक्स है आप देखो किस प्रकार के बैक्ति को आप जिलाद्हक्स बना रहे हैं इस पे IPC और CRPC की कोई ऐसी धारा नहीं जो ने इस पे लगी हो 28 ऐसे मामले हैं और SNE के मामले 17 से 24 के बीच के हो इस पे पहला अपराग तरज हुआ था 89 में दोसा है 91 में तीसरा 91 में चौथा 91 में पांचवा 92 में छटा 90 में फिर 93 में फिर 92 फिर एक इससे पहले 98 इससे पहले 96 2006 2008 2013 2013 ने तो अपी की गवर्मेंट थी 2007 2009 2008 2015 2015 में भी आपकी सरकार थी 2016 में 2016 में 302 में भी ये बेक्तिलिप तरा है 302 की भी घटा में सामिल ना है 388 की घटा में भी ये बेक्तिलिप तरा है इसी प्रकार से 2016 में 302 की मामले में भी तरा है 2002 में यूपी गुंडा अधिनियम के अंतरगत इसके खलाब करवाई हुई है ऐसे ही इसके खलाब फिर 2002 में भी इसके खलाब गुंडा एक्तिक अंतरगत करवाई हुई है 2017 में यूपी गुंडा एक्टिकें परकत इसके खलाफ करवाई हुई है और फिर 2017 में भी इसके खलाफ करवाई हुई है 28 इस प्रकार के मामलों में बेक्टी लिपत है समाजवादी पार्टी का पूर जला ध्यत सहेकल एक अधिवक्ता की हत्या सरियाम इसके द्वारा करवाई गई है और इस प्रकार के अपरादियों को आप कहते हैं साथ गोली मार रहे हैं क्या माला पहनाएंगे क्या